बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Thank you for watching Fooddish. Fooddish पे आज हम बहुत मज़े की स्ट्रॉबेरी पेस्ट्रीज़ बनाने जा रहे हैं जो कि बच्चों को बहुत पसंद आएंगी। बच्चे चूँकि आजकल lockdown की वजह से घर पर हैं तो बाहर की चीज़ें भी खाना मुनासिब नहीं है, तो इस वजह से मैंने ये ट्राई की है रेसिपी और आपसे शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले हम लेंगे दो अंडे और उनको अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। ये जो पेस्ट्री या केक समझ लें, इसको मैं किसी भी बीटर, इलेक्ट्रिक बीटर के बगैर बना रही हूँ। ना ही ब्लेंडर है ना ही बीटर है। इसको मैं सारा इसका मिक्सचर जो है वो हाथ से हम लोग बीट करेंगे। इस तरीके से आपने एग बीट करते जाना है। सबसे पहले पाँच मिनट के लिए आपने एग बीट करते रहना है ताकि ये अच्छा सा फ्लफ़ी सा इसका टेक्सचर आ जाए। देखिए झाग बनना शुरू भी हो गई है इसकी। तो आपने इस तरह से इसको पाँच से छः मिनट जब बीट करते रहेंगे तो इस तरह से ये फ्लफ़ी हो जाएगा। उसके बाद आपने इसमें half cup sugar यानी आधा कप चीनी डाल देनी है। पिसी भी चीनी हो तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन मैंने चूँकि कुछ भी इलेक्ट्रिक यूज़ नहीं किया इसके अंदर, इसलिए मैंने चीनी को भी ऐसे ही डाल दिया है और आधा कप दूध डाल दिया। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और बाकी की चीज़ें ऐड करते जाएंगे। ये half cup oil है, वो भी कोई सा भी घर में जो आप खाना बनाने वाला ऑयल होता है वो डाल सकते हैं, वेजिटेबल ऑयल। और चाहें तो मक्खन भी डाल सकते हैं, लेकिन वो भी पिघला हुआ होना चाहिए, यानी आधा कप होना चाहिए। उसके बाद आपने इसको बीट कर लिया अच्छे से और अब हम इसमें एक कप मैदा और one teaspoon baking powder add कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। मेरी कोशिश थी कि ये इज़ी बन जाए आपके लिए और आ, कोई भी इसमें आपको किसी भी अप्लाइंसेस की ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े जो इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस होते हैं। तो इस तरीके से हम हाथ से इसको नरमी से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ज़्यादा ज़ोर से फेंटने की ज़रूरत नहीं है इस स्टेज पे। इसमें जो मैं बाकी चीज़ें ऐड करने जा रही हूँ, जैसे Strawberry essence है या रेड कलर है, अगर वो आपके पास नहीं है, tutti frutti नहीं है, तो आपके पास जो अवेलेबल है, जो इसेंस अवेलेबल है वो डाल दीजिएगा आप। कोई आपके पास मेवे हैं, कोई ड्राई फ्रूट्स हैं, वो भी आप डाल सकते हैं। तो आप अपने तौर पर कुछ भी ऑल्टरनेट इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये जो रेड कलर आपको नज़र आ रहा है, ये मैंने Strawberry essence डाला है वन टीस्पून और ये half teaspoon इसमें red food color मैंने लिक्विड जो होता है वो ऐड किया है। कलरफुल बनाने की कोशिश की है पेस्ट्रीज़ को या केक पेस्ट्री जो मैं बना रही हूँ, ताकि बच्चे जो हैं उनको पसंद आए और वो खुश हो जाएं। आ, मेरे बच्चे तो आजकल बहुत डिमांडिंग हुए हुए हैं। ये मैंने थोड़ा सा ज़रिश्क इसके अंदर डाल दी है, जिसको बारबेरी भी बोलते हैं। आप चाहें तो मेवे या नट्स डाल सकते हैं, कोई भी tutti frutti भी डाल सकते हैं। मैं tutti frutti ऊपर लेयर पे, जो अपर लेयर होती है उस पर ऐड करूँगी। ये मैंने ऑयल ग्रीस कर लिया है पैन में और इसके अंदर बटर पेपर लगा दिया है। उसके बाद हम इसके अंदर केक का मिक्सचर, पेस्ट्री का जो मिक्सचर है वो डाल देंगे सारा।
थिन सी लेयर बनेगी इसकी, क्योंकि हम पेस्ट्रीज़ बना रहे हैं, केक नहीं, इसको एज केक हम प्रेजेंट नहीं करेंगे, तो इसलिए थिन ही लेयर बनाई है इसकी। आ, ये मैंने थोड़ा सा ऊपर कोकोनट स्प्रिंकल कर दिया है ताकि बच्चों के लिए कुछ न्यूट्रिशियस ऐड हो जाए इसके अंदर। तो और दूसरा ये कि जब हम टूटी फ्रूटी की लेयर ऊपर लगाएंगे तो ज़्यादा सिंक नहीं होगी अंदर केक का मिक्सचर के अंदर। तो इस तरीके से हमने थोड़ी सी बारीक सी, ये तकरीबन वन tbsp भर के जो है वो मैंने coconut powder इसके अंदर ऐड कर दिया है, ऊपर लेयर पे इसको सेट कर दिया। ये मेरे पास tutti-frutti थी जिनको मैंने ग्रेट कर लिया, क्रश कर लिया। आप चाहें तो बारीक काट लीजिएगा तो या फिर उसको क्रश कर लीजिएगा, ग्रेट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने ऊपर की सरफेस के ऊपर ये लगा दिया है और हम इसको थोड़ा सा डेकोरेटेड बना रहे हैं ताकि जब हमारे बच्चे हैं वो खुश हो जाएं। पतीले में बना रहे हैं तो पतीला जो है वो मैंने प्री हीट किया हुआ है ऑलरेडी। जब मैं केक का मिक्सचर बनाना शुरू करती हूँ तो मैं पतीला हीट होने के लिए लो फ्लेम पे रख देती हूँ। तो अब हम इसको रख देंगे पतीले के अंदर और इसको कवर कर देंगे। थर्टी टू फोर्टी मिनट्स में हम इसको चेक करेंगे ताकि हमें आइडिया हो जाए कि हमारा केक रेडी है या नहीं। फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं और मैं इसको चेक करूँगी कि बिल्कुल ये जो पेस्ट्री की हमने केक बनाया है ये रेडी हो गया या नहीं। इसके लिए हम एक स्टिक का यूज़ करते हैं और स्टिक जो है इस तरीके से इसके अंदर लगाएंगे और पता चलेगा हमें कि ये किस तरह से, जी बिल्कुल ये रेडी है, कुछ भी स्टिक के ऊपर नहीं आ रहा कोई लिक्विड भी, तो इस वजह से हमें आइडिया हो गया कि केक इज़ फुल डन। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और अपना फीडबैक दीजिएगा। इसके अलावा हम और भी नेक्स्ट जो है वो मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी इसी तरह की रेसिपीज़। केक को हमने हीट से रिमूव कर लिया है और अब इसको मैं हल्का सा मैंने ठंडा होने दिया है और ये मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है। ये बिल्कुल थिन सी लेयर इसकी बनाई है क्योंकि मैंने इसको पेस्ट्री के तौर पे बच्चों को प्रेजेंट करना है। तो इसको अब हम कट कर लेंगे। किसी भी शेप में आप कट कर लीजिएगा, मैं स्क्वायर शेप में कर रही हूँ। इस तरीके से आप इसको कट कर लें और ऊपर से आप देखेंगे कि बहुत जूसी सा केक बना है, बिल्कुल भी उस तरीके से जो हार्ड होता है वैसा नहीं है ऊपर से। और ये मैंने इनको पेस्ट्री फॉर्म में कट कर लिया और ये देखें मैंने इसको निकाल लिया है, आपको साइड से दिखा देते हैं इस तरीके से। और बहुत ज़्यादा मैंने इसको, क्योंकि हमने इसकी थिन लेयर रखी थी इस वजह से बहुत आपको फूला हुआ नहीं नज़र आएगा। ये दिस इज़ पेस्ट्री फॉर्म, इसकी पेस्ट्री फॉर्म रखी है मैंने। तो इस तरीके से आप ये soft and juicy and flavourful cake जो है अपने बच्चों को खिलाएंगे तो वो बहुत खुश होंगे और बहुत अच्छा लगेगा उन्हें।
इस आप मेरी रेसिपीज़ को लाइक, शेयर और सब कमेंट कर दीजिए, कर दिया करें ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि मुझे कैसी परफॉर्मेंस जा रही है मेरी। ये देखिए हमने पेस्ट्रीज़ को प्लेट में निकाल लिया है और बड़ी खूबसूरत, कलरफुल और स्ट्रॉबेरी की बहुत अच्छी फ्लेवर की एरोमा जो है वो मैं फ़ील कर रही हूँ। इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट एंड बिल्कुल जूसी एंड फ्लेवरफुल पेस्ट्री हमारी रेडी हो गई है। इसमें मैंने कोई क्रीम वगैरह कुछ ऐड नहीं करूँगी, इसको सिंपली मैंने रखा है और आप भी इस तरीके से बना सकते हैं। देखिए कितनी कलरफुल और माशाल्लाह अच्छी लग रही हैं। आपके बच्चे बहुत लाइक करेंगे इनको। आप नॉट ओनली बच्चों के लिए बल्कि किसी डिज़र्ट के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं, चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सजेशंस दीजिएगा अपनी। मुझे बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और कोई आप मुझे बताना चाहें कि मुझे क्या बनाना चाहिए और कोई आइडिया देना चाहें तो most welcome. Stay home, stay safe, take care of yourself, take care of your kids. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।